नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त प्रतीक और इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अपने कम्पीटर में user account कैसे बनाते हैं उसको कैसे manage करते हैं और user account कैसे delete करते हैं user account हमारे computer में बहुत चीज होती है आप सब वैसे तो आप सब user account के बारे में जानते ही होगे user account जहां से हम अपने computer को यूज़ कर सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पे बेटा ट्रिक्स user account से लॉग इन किया हुआ है अपने computer पे यह local user account होते हैं तो आए हम सीखते हैं सबसे पहले हम अपने computer में start menu पे click करते हैं उसके बाद हम जाते हैं control panel पे और click करते हैं control panel पे एक नई window आपके सामने यहां पे open होती है यहां पर हम जाते हैं यूजर एकाउंट एंड फैमिली शेप्टी पे और इस पर डबल क्लिक करते हैं उसके बाद हम यहां पर जाते हैं यूजर एकाउंट पर और यहां इस पर हम क्लिक करते हैं यहां पर मैंने बेटा ट्रिक्स से मैंने लॉग इन किया हुआ है यहां पर में Deixa to your user account अब अगर हम इस अकाउंट को पे इसका password चेंज करना हो तो हम यहां पर change your password पर क्लिक करेंगे अगर password हटाना है इस अकाउंट का तो हम यहां पर क्लिक करेंगे remove your password और अगर इसकी picture यहाँ पे photo अगर इसकी change करनी है तो हम change your picture पे click करेंगे और अगर change your account name अगर इसका account name better tricks के अलावा और कुछ रखना है तो हम यहाँ पे click करेंगे और change कर देंगे अपना नाम और अगर यहाँ पे change your account type और अगर यहाँ पे हमें account type change करना है जैसे इसका account type है administrator और अगर हमें standard user बनाना है तो यहाँ पे हम click कर देंगे अब अगर हमें एक नया account बनाना है इसके अलाबा एक हमें नया account बनाना है तो हम यहाँ पे जाएंगे और click करेंगे manage another account पे और double click करेंगे इसपे तो एक यह Windows यहां पर आएगा कि यहां पर दिखायागा हमारी computer में अभी तक कितने account बन चुके हैं अगर हमें एक और नया account बनाना है तो हम यहां पर click करें create a new account इस पर double click करेंगे अब यहां पर आया है this name is will appear name the account यहां पर account का नाम देना है आपको कोई भी नाम यहां पर दे सकते हैं जो आप चाहते हैं मैं यहां पर दे रहा हूं account का नाम technology यहां पर नाम मैंने दे दिया अब यह पूछता है कि आप standard user बनाना चाहते हैं कि administrator user ध्यान दीजिए administrator account क्या होता है administrator account have complete access to administrator account के पास पूरी authority रहती है वो पूरे computer में कुछ भी changes कर सकता है कोई भी file delete कर सकता है कोई भी file नई file बना सकता है लेकिन standard user के पास कुछ चीजों का ही इसके पास authority रहती है यह सारी चीजे और सारी setting अपने computer नहीं कर सकता तो आप आप को टाय करना कि आप standard user बनाना चाहते हैं कि administrator user मैंने यहां पर standard user पर click किया हुआ है और यहां पर click करूँगा create account पर तो एक नया account हम यहां पर यह message दे रहा है कि हमने एक account बना दिया हुआ है इस नाम से एक account बन चुका था इस पर इस computer पर तो हम कोई दूसरा नाम दे देते हैं यहां पर मैं दे देता हूँ प्रतीक मैं अपना नाम यहां पर दे देता हूँ अकाउट का नाम और यहां पर standard user और उसके बाद मैं create करता हूँ create user यह देखिए यहां पर प्रतीक यूजर नाम बन गया है अब हम अगर हमें इसकी photo चर्ग करनी यह तो हम यहां पर double klik करेंगे प्रतीक पर change the account name, हम यहां पे account name change कर सकते हैं, अगर हमें पासवर्ड डालना है तो हम create password कर सकते हैं, अगर इसकी picture हमें change करनी है, तो हम change the picture कर सकते हैं, अगर इस पे पारेंटल कंट्रूल लगाना चाहते हैं, तो पारेंटल कंट्रूल लगा सकते हैं, पारेंटल कंट्रूल अगर आपको जानना है तो आप हमारे आप YouTube पे सर्च कर सकते हैं कि what is parental control यहाँ पे change the account type यहाँ पे हम account type चेंज कर सकते हैं जैसे इसका account type है standard user अब अगर हमें इस account को delete करना है तो हम इसको delete कर सकते हैं यहाँ पे delete the account अब यह पूछता है do you want to keep प्रत्रीक फाइल किया आप इस file इस username को delete करना चाहते हैं तो अगर आप delete करना चाहते हैं delete files कर दीजे तो हम यहाँ पे delete करते हैं अब यह पूछता है are you show you want to फिर से पूछेगा क्या आप डिलीट करना चाहते हैं इस यूजर एकाउंट को तो अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक कर दीजे डिलीट यूजर यह देखिए यहाँ पर प्रतीख यूजर एकाउंट डिलीट हो गया आप हमारी प्रोसस यहां पे सुमाप्त होई मैं आर्शा करता हूँ कि आपको ये पूरी प्रोसस अच्छे से समझ में आ गई होगी और दूसरी ट्रिक्स और दूसरी टेकनॉलोजिस रिलेटेड़ कोई भी ट्रिक्स सीखने के लिए आप हमारे चैनल better tricks पे देख सकते हैं, search कर सकते हैं, धन्यवाद